Hey everyone, welcome back to my channel, कैसे हैं आप लोग आसा करती हूँ, सभी अच्छे होंगे, मैं भी अच्छे हूँ, तो देखें सुबह सुबह का टाइम है और मैंने अपने विलोग की सुरवात कर दिया है, यहाँ पर अभी मेरे कपड़े धूल रहे हैं और मैं यहाँ पर कपड़े निकाल देती हूँ, मैं इसमें से निकाल के इसमें डाल देती हूँ, क्या कि पानी से नली चला देती हूँ, और वो खुछ से धूल जाते हैं, तो देखें मैं यहाँ पर यह कपड़े पहले इसमें डाल देती हूँ, सुबह सुबह के टाइम सर्दी में कपड़ा धूना, बस पूछ हो म और आब मैं यह स्कुटी और बाइक कर दूंगी बाइक क्योंות की इन्हें धुलूंगी और यहां से मुझे फर्स भी धोना है तो सबसे पहले मैंने इस्कुटी कड़ी कर दिए और मैं कर देते हूं इस बाइक को भी भाइक करेंगी तो देखिए अभी करूंगी धीरे-धीरे सरका कर लेगे इनको देखिए मैं करने ही चली गई थी इनको खड़ी और देखिए अब मैं आ गई हूँ वाइपर मारूंगी यहाँ पर पानी मैंने पहले ही डाल दिया था पानी चल रहा था तो इसलिए मैं पानी को सूत लेती हूँ वाइपर से सारे में वाइपर मारना क्योंकि पानी पानी हो जाता है तो कपड़े विदूलते रहेंगे बहार खड़ी करके बाई को और इसकोटी विदो दूँगी काफी दिन हो गए है और देखे यहाँ पर मैं डाल रही हूँ पानी देखे और देखे इसकोटी बाईक यहाँ पर खड़ी कर दिया है और अब मैं इने दूँगी मैंने सरप ले लिया है और एक कपड़ा देखे इस कपड़ा से मैं इनको साफ करूँगी कभी कभी कर लेते हैं ऐसे काम भी कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि आज इसकोटी बाइक दोनों घर पे हैं तो सोचा जब भार से धुलाई कर ले तो इनकी भी धुलाई कर देती हूँ देखे मैं लगे हूँ दोनों में बहुत गंद की जमी हुई थी पहले मैंने पानी डाल दिया अब उसके उपर में मार लिए कपड़ा दोनों पे अच्छे से कपड़ा मार दूँगी फिर फिर से पानी डाल दूँगी और फिर इने कर दूँगी धूप में तो आप से ही सोख जाएंगी और देखिए लगबग हो चुकी है साब कैसे है सेंडविच है तो गाइस मैं दूफैर गई थी मार्कीट मार्कीट से लेकर आई हूँ कुछ क्रिस्मस सजाने वाला क्रिस्मस ट्री जो था उसे सजाने के लिए थोड़े बात आइटम लेकर आई थी और साम के काम मैंने लगबग कर लिए बच्चे आ जाएंगे टूसन से तो फिर हम सजाएंगे पेड़ क्रिस्मस वाला तो इतने बच्चे आते इतने में लगा लेती हूँ क्योंकि आज है सेटर डे इसमें घी इसमें तेल मंदिर के लिए इतने ये वाले सब रख देती हूँ कि इसमें सरसो का तेल क्योंकि है सेटर रड़े है तो सनी देप पर दिया जलाना जाना है और ये कलावा पीपल में बानना होता है इसलिए वस थोड़ा ही चलता है माचिस और रख लेते इसमें उरत की दाल क्योंकि सनी देप पर चड़ते है उरत की दाल तो ये भी रख देते हैं बच्चे आएंगे मंदिर ले जाएंगे उसके बाद सजाएंगे फिल्टन से तो इतने बच्चे आते हैं ये सब कर लेते हैं फिर हम आपको दिखाएंगे कि हम ट्री कैसे सजाएंगे आज ये भी लख देते हैं घुका तो बने रही है जरूर वीडियो में जरूर दिखाएंगे हम आपको कि हम कैसे ट्री सजाने वाले बच्चे आने वाले इतने बच्चे आते हैं पूजा के लिए प्लेट वी तैयार कर दी यह वाले कपड़े पड़े तेह कर देती हूं जल्दी से तब जल्दी से तेह कर लेते हैं कपड़ों की और गाइस देखिए हम लग गए अपना ट्वी सजाने के लिए देखिए हमने इसके उपर पहले यह वाली पोलो थी चड़ा यह हमारा छोटा सा Christmas tree है और अब हम इसको अच्छे से सजाने वाले हैं नपक्षणा की अब टक्षणा नच्छे सा bell, के जसक है जरे हो आदेना की आदे हैं आप्गे लैस की आपकी। कोड़ा है की बह्मारे हैं नच्छे मारे क offend मैं शुमें यह है को यह हैं अजि ऊे जा फफस्ताऊ से को भ हम पμεतनों कि उन रते हैं, आप है को लिक सबस्दोर है कर दो अगको दो 5 तो गाज देखे हमारा पेट सज गया है हमारा पेट ज्यादा बड़ा नहीं है देखे मैं आपको पास से दिखा देती हूँ छोटा सा ही है ये सब मेरी बेटी ने खुछ से बना कर लगाएं देखे छोटा सा पोदा है हमारा और देखें हमें नीचे तक लाइटिंग लगा दियें तो कमेंट करके चा रहा है तो मैं अभी आपको बताती हूँ बच्चे बताइंगे आपको ये क्या क्या विश्र रखने वाले बच्चों को रहता है कि सेंटा आएंगे वो गिफ्ट ले के आएंगे लाट जलाना बेटा तो अभी मैं इसे पूछती हूँ बेटा आप क्या विश्र रखने वाले हो ममी सीक्रेट इसका सीक्रेट है ये बताने वाली नहीं आप बताओ इधर आओ बेटा आप बताओ क्या रखने वाले हो सेंटा से क्या चाहिए तो वे देखें हमारा बच्चों ने ये ट्री सजाया और मैंने मिलकर तो फ्लीज कमेंट करना सेयर करना वीडियो को लाइक चरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बोलो लाइक करना सेयर करना और कमेंट में जिसको ये अच्छी लगती है वीडियो कमेंट में अपना नाम लिखे तो अब हम इस विलोग का करते हैं यहीं पर एंट कल दिखाएंगे कि बच्चों ने क्या विसीज मांगी थी क्या मिलाए क्या नहीं मिलाए तो आपके साथ मैं कल से एर करूंगी तो फिलाल मैं इस विलोग का यहीं एंड करती हूं बहुत ज़ल मिलूंगे आपसे एक नए विलोग के साथ तब तक बाए